हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे योट्यूब चैनल ऑनलाइन पार्ट साला में दोस्तो काफी इस्टुडियन की डिमांड आ रही थी कि इंजिनेरिंग ड्रोइंग पे वीडियो बनाएगा तो दोस्तो आज हम आपके लिए नया सब्जेक्ट लेके आ रहे हैं जिसका न का वाइड की जाए तो आप प्लीमें कर सकते हैं या हमारे वर्ट्सअप करिस्टे में कॉट्इट कर सकते हैं ठीक है दोस्तो तो इसके कि engineering drawing होती क्या है इसका pre-work क्यों किया जाता है इसके classification क्या है इसमें कौन-कौन से instrument का pre-work किया जाता है तो आज हम इस बारे में discuss करेंगे तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तो कि engineering drawing होती क्या है तो दोस्तो हम वैसे ही लिखते भी चलेंगे और बोलते भी चलेंगे ठीक है आप node कर सकते हैं तो सबसे पहले से engineering drawing होती क्या है engineering drawing एक graphical language होती है engineers की तो फहला point node कर लेते हैं it is a graphical graphical ग्राफिकल language of engineers खीक है दोस्तो अब यहाँ पे एक world आरक है दोस्तो graphical तो यह graphical का दोस्तो यहाँ पे क्या मतलब होता है ग्राफिकल का मतलब आपको बताते हैं ग्राफिकल का मतलब यहाँ पे है कि जो हमारे object है जिसकी drawing हमने drawing seat पे बनाई हुई है तो उसका क्या करना है उसमें क्या किया गया है उसमें dimension का काफी ध्यान रखा गया है ठीक है तो यहाँ पे ग्राफिकल का यह मतलब है कि इसमें dimension का काफी ध्यान रखा गया है ठीक है इसमें dimension का काफी ध्यान रखा जाता है अब दोस्तो बात आती है कि engineering drawing का प्रियोग क्यों करते हैं तो दोस्तों अगर हम किसी object को drawing किसी object की drawing बनाते हैं तो drawing की उसका size होता है उसका safe होता है और उसका construction होता है उसको easily पढ़ने के लिए हम क्या करते है engineering drawing का प्रियोग करते हैं दोस्तों ठीक है तो यहां पर second point बन जाता है Size Shape और Construction इनको क्या कर सकते हैं? Easily पढ़ सकते हैं ठीक है? जो हमारा object है उसके side, shape और construction को हम क्या कर सकते हैं? Easily पढ़ सकते हैं ठीक है दोस्तो? तो हमें ये पता लग गया कि Engineering drawing होती क्या है और इसे हम क्यों प्रियोग करते हैं? तो अब आगे देखते हैं कि इसके classification क्या है? ठीक है? आप दोस्तो ऐसे node भी करते रही है Classification of Engineering Drawing दोस्तो पहला classification आता है हमारे पास Geometrical Classification आप इसे node भी करते रहीएगा ठीक है? Geometrical Classification दोस्तो मैं सारे classification एके करके आपको बताऊंगा आप एके करके लिखते रहीएगा ठीक है? तो पहला हमारा Geometrical Classification होता है उसके अंदर भी हमारे दो classification दो आते हैं ठीक है दोस्तो? पहला आता है इसमें इसके अंदर भी हमारे दो आते हैं दो दो ड्राइंग्स आती है इसके अंदर भी ठीक है? जो फर्स्त है फर्स्त आती है प्लेन जियोमेट्रिकल प्लेन जियोमेट्रिकल ड्राइंग अब दोस्तों ये प्लेन जियोमेट्रिकल ड्राइंग क्या होती है इसमें हम क्या बनाते है जो प्लेन जियोमेट्रिकल ड्राइंग होती है जैसे इसमें कौन-कौन से कौन-कौन से हम ड्राइंग बनाते है जैसे आपने सुना होगा एक pentagon होता है ठीक है जिसको हम क्या बोलता है punchbhuj और एक hexagon होता है ठीक है जिसे हम क्या बोलता है satbhuj तो इस प्रकार की drawing को हम किसमे बनाते है plain geometrical drawing में उसके बाद आता है दोस्तों इसी में geometrical में दूसरा आता है solid geometrical drawing अब दोस्तों solid geometrical drawing में क्या क्या आता है हम क्या क्या बनाएंगे इसमें तो इसमें आता है दोस्तों सबसे पहले आता है prism और दूसरा आता है pyramids दोस्तों इसके और भी बहुत से उदारन होते हैं हमने आपको एक दो लिखा रहे हैं तो इस तरह की ड्रोइंग है इसमें बनाई जाती है geometrical के अंदर दो आती है ठीक है दोस्तों इसके बाद हमारी दूसरी जो दूसरा classification है दूसरा classification आता है हमारा mechanical और machine drawing दूसरा आता है हमारा machine या mechanical drawing जो भी है machine and mechanical drawing अब दोस्तों इसके अंदर हमारे कौन-कौन से drawing हम इसके अंदर बनाते हैं इसके अंदर आपने machine देखी होगी कोई भी machine है जैसे जो mechanical वाले या यूज़ करते हैं machine हो गया या parts of machine हो गये तो इस drawing में हम कौन सी इनकी drawing बनाते हैं ठीक है दोस्तों उसके बाद आता है हमारा electrical drawings electrical drawings electrical drawings के अंदर जैसे दोस्तों क्या आएगा हमारा जैसे हमारा motor आगया motor आगया ठीक है दूसरा क्या आगया हमारा दूसरा generator आगया ठीक है तो जी दोस्तों ये क्या होती है हमारी electrical drawing अब तक हमने तीन drawing पड़ ली है geometrical उसके अंदर हमारी दो drawing थी plan और solid geometrical drawing ठीक है दोस्तों उसके उधानान भी हमने यह आपर देखे उसके बाद हमने पड़ा machine और mechanical drawing उसके बाद हमने पड़ा electronics electrical drawings अब हम पड़ेंगे दोस्तों civil drawings चौथा आता है दोस्तों civil drawings अब civil drawings के अंदर दोस्तों कौन-कौन सी drawings आती है जैसे हमारी building होगी ठीक है और जैसे हमारी road होगी ठीक है और जैसे हमारा bridge हो गया तो यह सारी हमारी किसके अंदर आती है civil drawing के अंदर आती है इसमें हम इन ड्रोइंगों का निर्मान करते हैं दोस्तों ठीक है उसके बाद हमारी एक last आती है हमारी electronics drawing electronics drawing अब electronics drawing के अंदर दोस्तों क्या आएगा जैसे जैसे इलेक्रोनिक्स में हम क्या आते हैं एंप्लिफायर हो गया जैसे amplifier हो गया और जैसे radio receiver हो गया तो इसके अंदर आती हैं दोस्तों electronics drawing amplifier और radio receiver तो यह दोस्तों हमारी जो drawing की जो classification थी वो हमने यहाँ पर बताई आपको पांस तरोगी होती है दोस्तों पहले geometrical दूसरी mechanical और machine तीसरी होगी हमारी civil चौती होगी electronics और पांस भी होगी electrical drawings तो यह दोस्तों आपको याद रखना होगा यह हमारे exam में काफी exam के point of view से काफी important है दोस्तों ठीक है अब आगे पढ़ लेते हैं दोस्तों की engineering drawing में कौन-कौन से instrument का प्रियोग किया जाता है ठीक है तो इंस्ट्रॉमेंट देख लेते हैं दोस्तों कौन-कौन से drawing instrument ठीक है ड्रोइंग इंस्ट्रॉमेंट तो सबसे पहला इंस्ट्रॉमेंट आता है हमारा ड्रोइंग बोर्ड किसी ड्रोइंग को बनाने के लिए देखो दोस्तों ड्रोइंग को बनाने के लिए हमें drawing sheet की आउशकता होती है और drawing sheet को हमें रखने के लिए किस की जरुद होती है drawing boards की जरुद होती है ठीक है सबसे पहले आता है drawing boards देखें दोस्तों जो drawing board होता है उसका shape क्या होता है हमारा इसका shape क्या होगा इसका shape होता है rectangle ठीक है और इसमें दोस्तों drawing boards में भी अलग-अलग size की drawing boards आते हैं तो उन्हें भी हम क्या लिख करते हैं लिख लेते हैं और वो किस के अंतरगाद आते हैं मलब किस के according आते हैं B.I.S. आपने नाम सुना होगा ये question में exam में भी पूछा जा सकता है कि B.I.S. का पूरा नाम क्या होता है तो B.I.S. क्या होता है दोस्तों Bureau of Indian Standard के according हमारे जो drawing boards है उसको भी अलग-अलग बागों में विभाजित किया गया है ठीक है तो हम उन बागों को जानते हैं कि कौन-क कौन-सी उनकी मापे है ठीक है तो यहाँ पर देख लेते हैं शेप आपने ट्रेक्टेंगुलर इसको नोट कर लीजे तो according to according to B.I.S. और जो दोस्तों B.I.S. की full form होती है इसको बोलते है Bureau of Indian Standard ठीक है दोस्तों आप यह full form याद कर लीजेगा क्योंकि यह काफी important है हमारे exam के top point of view से ठीक है दोस्तों अब इसके अंतरके कौन-कौन से हमारी drawing boards आती है First आता है First आता है हमारा anticorrent size इसे हम दोस्तों B.0 से भी क्या करते है दिनोट करते है और इसका जो size होता है वो size की map होती है हमारी 1200 into 950 mm ठीक है दोस्तों यह हमारी जो size होती है वो mm में आती है ठीक है पहला है हमारा anticorrent size ठीक है दूसरा आता है हमारा double elephant size इसको हम B.1 से दिनोट करेंगे ठीक है दोस्तों दूसरा क्या है double elephant size और इसकी जो map होती है वो होती है 950 से sorry 900 से 650 तक दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ गलत होगी है anticorrent जो size है वो बारासो नहीं है वो बारासो पचास से है ठीक है आप इसको सही कर लीजिएगा वो बारासो पचास से 900 तक है ठीक है और जो हमारी double elephant size है वो हमारी 900 से 650 है ठीक है उसके बार आती है दोस्तों तीसरी वाली तीसरा आता है हमारा imperial size imperial size होता है जो drawing board का उससे हम b2 से denote करते हैं ठीक है दोस्तों और उसकी जो माप होती है वो होती है 650 से 500 mm दोस्तों यह सारी mm में आएंगी ठीक है तो तीन तो इसके आगे हैं दोस्तों तीन तरोकी तो हमें drawing modes पता चल लिए हैं दो और हैं उनको हम यहां पर लिख लिते हैं फिर से आपने इसे note कर लिया होगा pause करके आप note कर सकते हो ठीक है दोस्तों इसके बाद आता है हमारा चौधा नम्मर आता है half imperial size ठीक है तो half imperial size को इसको हम लिखें